दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक ओड़नी वीडियो में इस वीडियो में हम लोग probability theorem के बारे में बात करेंगे जैसे addition theorem, multiplication theorem और conditional probability theorem तो इन तीन theorem के बारे में हम लोग इस particular वीडियो में बात करने वाले हैं और यहां पर हम लोग अभी उनका concept समझेंगे और next वीडियो में फिर जो होगा part 2 इसका होगा उसमें हम लोग questions करेंगे इन theorems के उपर आप देखें जो probability theorems का जो topic होता है probability chapter के अंडर में यह काफी जादा important होता है क्योंकि अगर आप हर exam में देखेंगे तो normally यह पूछाए जाता है जो addition theorem होगा इंसे related कोई ना कोई question आपको हर exam में देखने को मिलेगा जैसे UGC net का exam हो गया या फिर assistant professor higher education के exam हो गया ठीक है या फिर research methodology के आप लोग PhD में जब admission निलने के लिए देते हैं तो वहाँ पर भी probability से related questions आप से पूस्ता ही पूस्ता है तो यह theorem जो होती ही काफी जाद important होती क्योंकि इन से related कई question होते मतलब अगर आप कोई भी question देखेंगे probability में तो उसमें कहीं न कहीं इन तीन theorem का use ह होता ही होता है तो हम यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट करेंगे addition theorem से अब addition theorem में देखें जो statement आपको दिया हूए हो क्या है if A B and C are mutually exclusive events तो हमाया पास में जो तीन events है A B और C तो यह 3 mutually exclusive events मतलब अगर एक आता है तो वो दूसरे के आने की probability को एकदम खतम कर देता है तो इसको हम लोग बोलते है mutually exclusive events अब आगे क्या बोला है A B and C are mutually exclusive events on a sample space associated with a random experiment then the probability of happening one of them is the sum of their individual probabilities तो अगर आपके पास में 3 mutually exclusive events है A B और C अब यहाँ पर यह और word जो लगा हुआ है इसका ध्यान आप रखेगा क्योंकि अभी question में हम लोग इसी word के through यह पकड़ेंगे कि हमको addition theorem को कहाँ पर apply करना है तो समते है और बी और सी तो इन तीनो मेंसे किसी एक के होने की probability in तीनो एगे की probability जो होगी वोarni के individual probabilities के सम के ठीके यह इन के इन टीन और पास Attack sमॉने की probability कि चिसके बराबर होगी इन तीनों के individual probabilities के ठीके तो यह होता है हमारा एदिशन theorem कुश्चंट समुशकों समने को समझते हैं जैसे यहां पर देखें, a bag contain five white, four black and three yellow and four red ball, what is the probability of getting a black or red ball at a random in a single draw of one, अब ये क्या बोल ला है, एक आपके पास में bag है, suppose, इस bag के अंदर में, पांच white हैं, चार black हैं, तीन yellow और चार red balls है, तो total number of balls आपके पास में कित्ती हो गई है, चार प्लस पांच, पांच प्लस चार नो, तीन बारा और चार सोला, तो total हमाई पास में 16 balls थी, और इसमें 5 white, 4 black, 3 yellow और चार red थी, अब ये बोल ला हैं से कि हमने एक ball को इस bag में से निकाला, अब ये पूछा है कि उसमें जो ball आपने निकाली हैं, उस ball के black या फिर red होने के क् chances हैं, तो जब भी इस तरीके का question आप से पूछता है कि इसके या फिर इसके मतलब black और red, तो इन दोनों में से किसी एक के होने के क्या chances हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आप लिखेंगे probability of, आपको चाहिए black, तो addition theorem के साब से चलें, तो यह हो जाएग ब्लैक और प्लस, ठीक है, ब्लैक प्लस लिखें या फिर आप इसको और लिख सकते हैं, तो probability of black और red ball, probability of black और red ball, will be equals to probability of individual probability of black ball, plus individual probability of red ball, तो आप question हमाई पास में एकदम simple हो गया, तो probability अगर आप black की देखेंगे, तो black हमाई पास में किती बहुत बहुत थी हैं, चार black balls थी, तो यह हो जाएगा, चार, अपॉन में total number of balls किती हैं, 16, प्लस, probability of red ball, red balls को में पास में किती हैं, वो भी चार है, पनीचे total number of balls हो जाएगा, इसी formula को मैं पहले भी आपसे discuss कर चुका हूँ, जो अप्रोचे वाला मैंने वीडियो बनाया था, उसमें आपको इस formula क मतलब total number of balls हमाँ पास में 4 थी, black में और इसमें red में भी चार थी, और नीचे total हमाँ पास में 16 ball थी, तो इसी लम लोगों ने 4 by 16 और प्लस 4 by 16 किया हुआ है, तो यह हो जाएगा, 4 by 16 प्लस 4 by 16, equals to आप करेंगे, तो यह होगा 8 by 16, और इसका answer निकल करके है, और 1 by 2, यानि कि 0.5, तो जब भी आपको और का case मिलेगा, मतलब यह event या फिर दूसरा event, तो या फिर दूसरा event तो अगर इस तरीके से आपको statement दिया हुआ है, तो वहाँ पर आप लगाएंगे addition theorem को, next हम लोग बात करते है, multiplication theorem की, तो यहाँ पर ही क्या बोला है, if A, P and C are independent event, अब इसका धिय is equal to the product of, is equal to the product of their individual probabilities, तो यहाँ पर यह बोला है कि अगर आपके पास में तीन independent events है, A, B and C, यह तीन independent events है, तो इन तीनों independence के एक साथ होने की जो probability होगी, वो होगी इनके individual probability के product के equal, product का मतलब है कि multiply हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोगों को चेक करना था कि तीन जो independent event है, A, B और C, इनके साथ में होने की probability, तो addition theorem में हमने क्या देखा है, event A, or event B, or event C, तो या तो A, या तो B, या तो C, तो यहाँ पर लगती थी addition theorem, ठीक है, और यहाँ पर जो multiplication theorem में आएगा, तो यहाँ पर यह बोलेगा, A and B and C, तो together इन तीनों के साथ में होने की probability, तो यह होगी हमा इनके multiply कर देते हैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखने को independent वाला मैंने आपसे इस लगा, क्योंकि अभी आगे जो हम लोग conditional probability करेंगे, तो उसमें इसका आपको different समन में आना चाहिए, कि independent और dependent demand कौन से होते हैं, तो अभी मैं आगे उसको explain कर दूँँगा, आपको देख with replacement का मतलब क्या है, यही पर मैं आपको बता दे रहा हूँ, independent और dependent event का क्या मतलब होता है, देखिए एक bag है, ठीक है, इस bag के अंदर में, यहाँ पर यह बोला है, पांच red balls हैं, तीन yellow balls हैं, ठीक है, पांच red हुए, तीन yellow और दो black balls, टोटल number of balls हमाहे पास में यहाँ पर 10 हो आप question के हिसाब से यहाँ पर यह बोल रहा है, कि तीन balls आपने निकाली हैं, तो जब आपने पहली ball निकाली है, ठीक है, यह आपने पहली ball निकाली, यह आपकी first ball हो गई, तो first ball जब आपने निकाली, आपने देखा उसका color, उसके बाद क्या हुआ, कि आपने इस ball को वापस से bag में डाल दिया तो यह होता है with replacement और जब भी इस तरीके का case होगा कि आपने ball को निकाला और उस ball को निकालने के बाद वापस से आपने उसमें डाल दिया bag में तो यहाँ पर जो आपके events होते हैं वो हो जाते हैं independent तो इस चीज का ध्यान रखेगा जब भी आपको with replacement का case मिल रहा है तो वहाँ पर independent events होंगे हमारे और जब भी independent event होंगे तो वहाँ पर हम लों multiplication theorem का use करेंगे तो यह तो हमको समय में आ गया है कि independent event कौन से होते हैं और with replacement अगर दिया तो उसका मतलब जो होता है वह independent ही होता है तो अब दूसरी बॉल जो आप निकालेंगे तो इसका यही मतलब हुआ कि दूसरी बॉल जो होगी दूसरा event जो होगा वो पहले वाले event पे depend नहीं करेगा इसलब लोग इनको बोल रहे है independent event अब देखे कैसे number of balls जो बैग में थी वो 10 थी ठीक है तो यह हो गया आपका red आने की probability यह आपके red आने की probability हो गई पी आर ठीक है यह हमने फर्स बॉल देख ली अब माल लिजे यह second ball जो हम लोग निकालेंगे तो हम लोगों ने जो पहली बॉल निकाली थी हमने इसका color देखा हमने इसको वापस उसमें इसको वापस डाल दिया फिर आपने ठाड रो किया है तो इस बार मैंने पूछा किया आप ने जो थर्ड review किया इसमें ब्लैक आने की क्या probability है तो black आने की क्या probability है आपने देखा कि black कित्ती बहुत थी two black balls ही आपके पास में तो two black balls में अंदर किती है 10 balls है क्योंकि आपने first draw किया वापस डाला second draw किया वापस आपने back में डाल दिया तो अभी भी total 10 balls है ठीक है तो यहाँ पर यह हो जाएगी probability of black तो यहाँ पर हमने probability of red, probability of yellow, probability of black हमने निकाल लिया question हमसे कह रहा है what is the probability that the balls drawn are one red, one yellow and one black ball तो हमको पता है कि हमको क्या करना है तीनों की एक साथ में निकाल लिका हम लोग multiplication theorem का use करेंगे तो यहाँ पर आप लिखेंगे probability of red and लिखे या फिर आप इसको multiply में लिख दीचे कोई दिकात नहीं red and yellow and black ठीक है is equals to probability of red multiplied by probability of yellow multiplied by probability of black ठीक है क्योंकि हम लोग together में इसी की बात करते है यही चीज़ यहाँ पर लिखेती happening of all of them together मतलब सबके एक साथ होने की जब भी probability आपसे पूछ आएगी वहाँ पर आपको apply करना होगा multiplication theorem को और multiplication theorem में आप क्या करते हैं individual probabilities को उनके multiply कर देते हैं तो यहाँ पर आप देखे क्या होगा 5 by 10 multiplied by 3 by 10 multiplied by 2 by 10 ठीक है तो यह हमारी हो जाएगी total आप इसको अगर solve करें 53 15 15 to 30 तो यह हो जाएगा 30 by 100 इसको आप cancel कर लिजे तो यह होगा 0.03 तो यह आपका answer निकल कर क्या आएगा इस question का तो यह होती है multiplication theorem अब देखे multiplication theorem के अंदर हम लोगों ने जो अभी देखा वो किसका था वो independent का case था यहाँ पर हमारे जो event थे वो कैसे इंडिपेंडेंट थे क्यों क्योंकि यहाँ पर with replacement हो रहा था मतलब जो बॉल अम लोग निकाल रहे था उस बॉल को वापस से बैग में replace कर दे रहे थे लेकिन क्या हो जब आपने जो बॉल निकाली वो बॉल आपने वापस से replace नहीं करी ठीक है suppose यह आपके पास में backup वही हमारे पास 5, red, 3, yellow और 2, black balls थी, total number of balls हमारे पास में इस बार भी 10 थी, आपने पहली बॉल निकाली, अब मैंने आपसे पूछा कि यहाँ पर इसकी क्या probability तो आपने कुछ भी बता दिया जो probability rate की थी, अब आपने इसको replace नहीं किया, ठीक ह आपके पास में back के अंदर किती balls बची, 9 balls क्योंकि 10 थी, एक आपने निकाली तो आपके आसे 9 balls बची, तो यहाँ बजबाब दूसरा draw आप करेंगे, तो वो जो दूसरा draw होगा, वो पहले वाले event की वाज़ा से change हो जाएगा, मतलब वो पहले वाले event पर depend करेगा, इसलिए ह then the probability of simultaneous occurrence of the three events is the product of the probability of the first event and the probability of the second event after the first sub event has occurred and the probability of third after the first and the second sub event has occurred. तो यहाँ पर देखिए क्या statement लिखा हो है, probability of A, B and C, probability of A, B and C is equals to probability of A, यह जो लिखा है, इसका मतलब है probability of A, इसके बाद multiplied by, देखिए, यहाँ से यहाँ तक है, यह देखिए, probability of the first event and the probability of the second event after the first event has occurred, तो यहाँ पर देखिए यह जो लिखा है, probability of B slash A, probability of, यह लिखा है B slash A, इसका मतलब है probability of B when A has already occurred, मतलब हम लोग B की probability देख रहे हैं, जब A already occur हो चुका है, तो वो हो जाता है B slash A, यह लिखने का तरीका है इसको, इसके बाद multiplied by, देखिए, यहाँ पर लिखा है, probability of the third event after the first and when the second sub event has occurred, तो यहाँ पर यह जो probability of C slash A भी लिखा है, इसका मतलब है probability of C when A and B has already occurred, probability of A हो गई, यह हमारी probability of A हो गई, यहाँ पर हम ने कहा, probability of B when A has already occurred, उसके बाद यह है, probability of C when A and B has already occurred, ठीक है, तो यह होता है slash लगाने का तरीका, तो इस तरह कर लिखा है B by A, तो इसका मतलब probability of B when A has already occurred अगर माली जे लिखा है B, A और C तो यह होगा probability of B when A and C has already occurred अब इसमें क्या करना है देखें यहाँ पर अब यह question हम लोगों क्या बोला back contains 10 balls of which 5 are red, 3 yellow and 2 black balls, same वही वाला question है जो अभी हम लोगों ने multiplication theory में देखा था यह back था हमाए पास में इसमें 5 red balls थी, 3 yellow balls थी और 2 black balls थी, तो total number of balls आपके पास में 10 थी, ठीक है आपने क्या किया, आपने पहली ball को draw किया, ठीक है पहली ball को आपने आपे draw किया, अब आपसे मैंने पूछा कि इसमें red आने की यह जो ball आपने टोटल balls थी, वो 10 थी, तो 5 by 10 यह होगा, अब आपने यहाँ बहुत देखिए, 3 balls are drawn successively without replacement, without replacement, जब multiplication basic की हम लोगों ने बात करी थी, देखिए conditional probability जो होती, वो कोई अलग से थेओर हमने multiplication काई है कि extension है, जहाँ condition अपलाई हो जाती, तो यहाँ आप जब आपने दूसरी बार इसको draw किया, दूसरी ball को, तो आपने पहली ball वापस नहीं डाली थी, मतलब आपने पहली ball निकाली, इसका आपने color देखा और इसको आपने अपने पास में ही यहाँ पर रख लिया, तो इसकी तो probability आपको पता चल गई, लेकिन अब यहाँ पर देखें, बैक के अंदर पहले 10 ball थी, जब आपने एक निकाल के अपने पास में रख लिए, तो अब आपके पास में यहाँ पर 9 ball हैं, तो अगर आपने दूसरी बार draw किया यहाँ पर और मैंने आपसे पूछा कि yellow आने की क्या chances हैं, तो आपने का कि probability of yellow जो होगी, क्योंकि total number of yellow balls मेरे पास में 3 हैं, और back के अंदर में इस बार देखें, इस बार back के अंदर कि 3 balls हैं, 10 है कि 9 है, इस बार back के अंदर 9 ball हैं, क्योंकि पहली वाले case में हमने ball को replace नहीं किया था, हमने अपने पास में 9 ball हैं, और यह जो second draw हमने किया, यह भी ball को हमने अपने पास में रख लिया, तो अब आपके पास तीसरा जब आप ड्रॉ करेंगे, तो आपके पास में 8 ball होंगी, तो तीसरी बार जब आप ड्रॉ कर रहे हो, तो वहाँ पर मैंने आपसे पूछा कि probability probability black की क्या होगी, बताइए मुझे, तो आपने का कि total number of black balls मेरे पास में 2 हैं, और जो bag था, उसके अंदर इस बार किती हैं, 9 balls थी, 9 में से 1 हमने निकाल के अपने पास फिर से रख ली, तो इस बार इसके अंदर total 8 ball हैं, ठीक है, तो यह जो येलो, when red has already occurred, ठीक है, probability of yellow, when red has already occurred, और जब तीसरा drop ने किया है, तो यहाँ पर probability of हो जाएगी black, when red and yellow has already occurred, अब आप उसको पूरा red red करके लिख जाएगा, yellow पूरा लिख जाएगा, यहाँ पर मैंने short में लिख दिया है, black, red और yellow, तो यह हो गया probability of red, यह हो गया probability of yellow, when red has already occurred, और यह last वाला हो जाएगा probability of black, when red and yellow has already occurred, तो अब conditional theorem के हिसाब से खर हम चलें, तो यहाँ पर क्या होगा, probability यह पूछ रहा है, one red, one yellow and one black ball, लेकिन इस बर क्या है, without replacement है, तो हम लोग conditional theorem को अप्लाई करेंगे, तो यह हो जाएगा, probability of red and yellow and black is equals to probability of red multiplied by probability of yellow, when red has already occurred, multiplied by probability of black, when red and yellow has already occurred, तो probability of red केती थी, 5 by 10, multiplied by, यह क्या हो जाएगा, 3 by 9, multiplied by यह भी तरीके का doubt हो, आप comment करके मुझसे पूछ सकते हैं, बाकी channel को subscribe कर लिजेकर, क्योंकि second part जो होगा, उसमें लोग कुछ questions को भी discuss करने वारे हैं, इसके, और वो जो question होगा, वो काफी important होते हैं, exam point of view से, ठीक है, तो मैं मिलता हूँ फिर आप से next video में, तेंक यू